जय हिंद, वंदे मातरम। स्वागत अभिनंदन सभी साथियों का, और वो सभी लाडले साथी जो स्पेशली army nursing assistant की तैयारी करते हैं, उन सभी लाडलों के लिए ये बहुत ही जबरदस्त और इंफॉर्मेटिव वीडियो रहेगा। क्या syllabus है, नई भर्ती कब तक आएगी, कौन सी बुक्स पढ़ें, ये आपके सवाल है और इन सवालों के सभी जवाब है इस वीडियो के माध्यम से आप लोगों को मिल जाएंगे कंप्लीट। यदि आप लोग बारहवीं पास है, यदि आपकी उम्र साढ़े सत्रह से तेईस वर्ष के बीच है तो आप nursing assistant की तैयारी कर सकते हैं। पीसीबी आपका सब्जेक्ट होना चाहिए, फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी होना चाहिए और ऑल ओवर जो आपके परसेंटेज है वो कितने होने चाहिए, इस वीडियो के माध्यम से कंप्लीट चर्चा करेंगे। सबसे पहले तो nursing assistant के लिए योग्यता है वो आपकी बारहवीं पास योग्यता है और बारहवीं पास के साथ साथ आप लोग या तो पीसीबी और पीसीएम के साथ आपने एडिशनल बायोलॉजी कर रखा है तो आप भर सकते हो। यदि कोई एनआईओएस से बारहवीं पास कर रखा है और वो आपका ओपन विद्यालय से भी आपने बायोलॉजी किया है तो आप इसमें फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा प्रत्येक सब्जेक्ट में आपके 40% चाहिए और ऑल ओवर एग्रीगेट जो परसेंटेज है आपके 50% होने जरूरी है। उम्र की यदि मैं बात करूं साढ़े सत्रह से तेईस वर्ष आपकी उम्र रहेगी। अब कई सारे लाडले साथी कहते हैं सर जो नई भर्ती है, न्यू जो भर्ती है वो कब तक हमारी आ जाएगी, तो आप लोगों को बता दिया जाए जनवरी और फरवरी में आपकी वैकेंसी 2024 में आपकी वैकेंसी है वो आने वाली है। आप अभी से तैयारी करो कि आपके सामने तीन से चार महीने आपके बच जाए। तीन से चार महीने आपके पास है तो आप अपनी बेहतरीन तैयारी कर सकते हैं, शानदार। अब कौन सी बुक्स पढ़ें, क्या पढ़ें, कैसे पढ़ें, कितना पढ़ें, उसके बारे में देखो। देखो पेपर इसमें पहले होगा, फिजिकल इसमें बाद में होगा। अग्निवीर आने के बाद स्कीम चेंज हो चुके हैं, जबकि आपको पता है nursing assistant परमानेंट है और सेंटर भर्तियों में पहले फिजिकल होता है और उसके बाद उनकी क्या होती है, हाँ बाद उनका पहले फिजिकल होता है उसके बाद उनकी एग्जाम होती है। और इनमें क्या होगा, पहले आपका पेपर होगा उसके बाद फिजिकल होगा। जीके में यहां पर syllabus में दस क्वेश्चन रहते हैं चालीस अंक के, मैथ्स यहां पर पांच क्वेश्चन रहते हैं बीस अंक के, फिजिक्स यहां पर पांच क्वेश्चन रहते हैं ये भी बीस अंक के, बायोलॉजी यहां पर पंद्रह क्वेश्चन है वो टोटल साठ अंक के हैं और केमिस्ट्री भी पंद्रह क्वेश्चन है। इसका मतलब है केमिस्ट्री और बायोलॉजी का जो रेशियो है वो बहुत जबरदस्त है। यहां पर बायोलॉजी केमिस्ट्री का रेशियो बहुत अच्छा है। टोटल आपके अंक रहते हैं दो सौ, ठीक है। और यहां पर बात करते हैं टोटल क्वेश्चनों की संख्या पचास है। पासिंग क्राइटेरिया आपका बीस क्वेश्चन होता है, बीस को चार से गुणा करने पर अस्सी अंक आपको पास होने के लिए चाहिए। केवल पास होने से कुछ नहीं होगा। आपको पता है कि इस बार जब रिजल्ट आया था तो जेडआरओ के हिसाब से मेरिट बनी थी, तो आगे पता नहीं क्या होगा, मेरिट जेडआरओ बेस बनेगी आरओ बेस बनेगी, वैकेंसी कम आती है।
तो तैयारी बढ़िया करोगे तब जाके माहौल बन पाएगा। एनसीईआरटी को फॉलो करो, लूसेंट को फॉलो करो। आप चाहे अपने हिसाब से अपने कोई भी गुरुजन है जो इनकी बुक आप पढ़ रहे हो तो बढ़िया तरीके से उन टॉपिक वाइज कौन कौन से टॉपिक्स हैं उनको आप बिल्कुल एक बार टच जरूर करें। बायोलॉजी में जैसे पक्षी विज्ञान ऑर्निथोलॉजी से अलग से सवाल आता है, केमिस्ट्री में आपके कंपाउंड वाला जो टॉपिक है वहां से आते हैं, एसिड बेस से आते हैं, मेटल नॉन मेटल से आते हैं, पीरियोडिक टेबल से सवाल आते हैं। फिजिक्स में आपके विमाए सवाल आता है, अदि सदी से सवाल आता है, ऑप्टिक्स पार्ट है, इलेक्ट्रिकल पार्ट है, वहां से आपके सवाल आते हैं। बायोलॉजी में आपका पूरा सिस्टम है, ह्यूमन डिजीज है, है ना। इसके अलावा जो पादप जगत है वहां से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो कहीं ना कहीं इस बार ध्यान रखना पेपर का लेवल स्टैंडर्ड चेंज हो सकता है। मैं कह रहा हूं तैयारी अभी से बढ़िया करोगे, सिस्टमेटिक ढंग से करोगे तभी पार पड़ने वाली है, ऐसे पार नहीं पड़ेगी। अब मैं जब आपका ऑफिशियल जो वेबसाइट है उस ऑफिशियल वेबसाइट पे जो syllabus डाल रखा है उस syllabus की मैं बात करता हूं कि इसमें syllabus क्या-क्या है और कितना पढ़ना, कैसे पढ़ना है। देखो <clears throat> यदि मैं बात करूं यहां पर जनरल नॉलेज के जो क्वेश्चन है आपके दस रहते हैं, ठीक है, मैंने पहले भी आपको बता दिया है और आपको दोबारा बताने की वैसे भी जरूरत नहीं है, ठीक है। इसके बाद में मैथ्स के क्वेश्चन यहां पर देखो, ये थोड़ा सा जो टेक्निकल की बात कर रहे हैं, या टेक्निकल का मैटर है, पंद्रह क्वेश्चन, पंद्रह क्वेश्चन, दस क्वेश्चन, ये टोटल अस्सी हो गया। देखो यहां देखिएगा, यहां यहां बात करते हैं सोल्जर एनए की बात यहां हो रही है। इसमें जनरल नॉलेज के दस क्वेश्चन है, मैथ्स के पांच क्वेश्चन है, फिजिक्स के पांच क्वेश्चन है, बायोलॉजी के पंद्रह क्वेश्चन है और केमिस्ट्री के पंद्रह है। अंक बार इधर दे रखा है, पासिंग क्राइटेरिया यहां पर अस्सी डाल रखा है, आप लोगों को पता होगा। सर ये किस में होगा, तो ये बता दूं दो सौ में से आपके ये मार्किंग है, दो सौ में से अस्सी आने ही चाहिए तो आप पास है, ठीक है। यदि मैं इसमें आगे बात करूं तो देखिएगा भाई यहां पर जनरल नॉलेज में कौन-कौन से आपके टॉपिक्स है वो डाल रखें कि इन टॉपिकों से सवाल पूछा जाना निश्चित है, तो वो टॉपिक आप एक बार जरूर टच जरूर करें इन टॉपिक्स को। देखिएगा यहां पर आपका इंग्लिश में कंप्लीट डाल रखा, मैंने हिंदी मीडियम में एप्लीकेशन के माध्यम से भी आपको बताया है कौन-कौन से आपके टॉपिक्स हैं जो आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। फिर यहां पर फिजिक्स का भी आपने बिल्कुल बता रखा है, फिजिक्स का, और ये आपका जीके का है ना, जिसमें आपकी पॉलिटी है, हिस्ट्री है, इसके अलावा कल्चर है, स्टैटिक जीके है, इसके अलावा करंट जीके है, खेल से संबंधित स्पोर्ट्स के जो क्वेश्चन है वो बिल्कुल यहां पर पूछे जाएंगे, ध्यान रखना। कोई भी इंपॉर्टेंट घटनाएं हैं उनके बारे में वर्ल्ड लेवल तक की भी यहां पर आ सकती है, कुछ बुक्स हैं वो भी बिल्कुल यहां पर पूछी जा सकती है, इंटरनेशनल घटनाएं दिवस के बारे में और करंट जो इवेंट है उनके बारे में, है ना। तो ये सब चीजें हैं जीके के बारे में। इसके अलावा फिजिक्स के अंदर बात करें, फिजिकल प्रॉपर्टीज और स्टेट्स है ना, मैटर है ना, द्रव्यमान, वेट, भार, वॉल्यूम, आयतन, घनत्व है ना। इसके अलावा जो ग्रेविटी, गुरुत्व, त्वरण के बारे में बात कर रहा है, प्रेशर, दाब के बारे में बात कर रहा है, बैरोमीटर की बात कर रहा है, गति के नियम, वेलोसिटी, वेग के बारे में, न्यूटन्स के लॉ के बारे में बात कर रहा है, एलिमेंट्री ऑफ आइडियाज, वर्क कार्य के बारे में, कार्य और ऊर्जा के बारे में, ताप और ऊष्मा के बारे में बात कर रहा है, साउंड वेव के बारे में बात कर रहा है, प्रकाश के अपवर्तन परावर्तन, मतलब प्रकाश वाला कंप्लीट चैप्टर है उसके बारे में बात कर रहा है यहाँ पर। इसके अलावा यहाँ पर चुंबक के बारे में, चुंबक की प्रॉपर्टीज है उसके बारे में बात कर रहा है, स्टैटिक और करंट इलेक्ट्रिकल्स के बारे में, विद्युत के बारे में बात कर रहा है, है ना, चालक कुचालक अचालक की बात, ओम्स के नियम पढ़ रहे हैं, है ना, सिंपल इलेक्ट्रिकल और हीटिंग मतलब तापन के नियम पढ़ रहे हैं। तो ये सब चीजें भाई यहाँ बिल्कुल विधिवत तरीके से डाल रखी है और इसके बेस पर हमारी जो बुक्स है बिल्कुल हमने तैयार करी है एनसीईआरटी पर, तो आप उसको भी फॉलो कर सकते हैं। टू the point है, बायोलॉजी केमिस्ट्री फिजिक्स को इतना बढ़िया तरीके से मैंने बनाया है, प्रत्येक चैप्टर के साथ में उनके क्वेश्चन दिए हैं, किस टाइप के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, जीरो लेवल से हाई लेवल तक के क्वेश्चन है वो आपको उसमें मिल जाएंगे। अब यदि मैं आगे इसमें बात करूं भाई सर मैथमेटिक्स में क्या क्या है, देखो मैथमेटिक्स में यदि मैं बात करूं तो देखो अलजेब्रा पोर्शन आपका दे रखा है, अलजेब्रा है, इसके अलावा <clears throat> ये देखो मैट्रिक डिटरमिनेंट्स है और एनालिटिक ज्योमेट्री है, ट्रिग्नोमेट्री है और इसके अलावा कैलकुलेटर है ना, डिफरेंट कैलकुलेट है, प्रोबेबिलिटी है। मतलब ध्यान रखना भाई, प्रोबेबिलिटी प्रायिकता जानते हो ना, नंबर सिस्टम है, फंडामेंटल, इसके अलावा मेंसुरेशन है, एरिया है, वॉल्यूम है, सरफेस एरिया है, ये कुछ विशेष। देखो मैथ में आपको पता है कि मात्र सर पांच ही क्वेश्चन आने हैं, बीस नंबर का मैटर है टोटल, कितने का है, बीस का मैटर है, तो ये आपके मैथमेटिक्स है। इसके बाद में नेक्स्ट पेज पे आती है आपकी केमिस्ट्री और बायोलॉजी। यदि मैं केमिस्ट्री बायोलॉजी की बात करूं तो देखो भाई कई प्रकार की कंपाउंडेंट है, फॉर्मूलाज है, इसके अलावा केमिकल इक्वेशंस है, लॉ ऑफ, इसके अलावा नियम्स कई बारे हैं, और इसके अलावा देखो यहाँ पर ध्यान रखना है वाटर और जल और वायु के गुणधर्म के बारे में बात कर रखी है इन्होंने, ऑक्सीजन ऑक्सीकरण अपचयन के बारे में बात कर रखा है, कार्बन नाइट्रोजन ऑक्सीजन इन तत्वों की विशेषता बतानी है आपको, अम्ल क्षार लवण के बारे में बता रखा है और परमाणु अणु के बारे में भी बात कर रखा है, ठीक है। तो ये ध्यान रखना भाई, कई सारी चीजें वैलेंसी के बारे में ना, संयोजकता के बारे में भी सवाल आएगा। बायोलॉजी में बेसिक बायोलॉजी है, लाइफ प्रोसेस है, स्टडी ऑफ बर्ड्स मतलब पक्षियों के बारे में अलग दे रखा है, ह्यूमन बींग्स के बारे में बात कर रखा है, फूड हेल्थ के बारे में बात कर रखा है। तो ध्यान रखना कई प्रकार की जो साइकिल्स है उनके बारे में भी बात करिए ना। इक्वल पारिस्थितिकी वाला टॉपिक है वो भी आपका बिल्कुल डाल रखा है। इसके अलावा कई नॉमिनेशन के बारे में भी यहाँ पर दे रखा है। कहने का मतलब है कि साइंस के अंदर बायोकेमिस्ट्री फिजिक्स का पोर्शन अच्छा है। यदि कोई बंदा रेगुलर बायोलॉजी केमिस्ट्री फिजिक्स पे भी फोकस करता है ना, तो वो कहीं ना कहीं इस बार बाजी मार सकता है। यदि आप लोग तैयारी कर रहे हैं, चाहे आप ऑनलाइन कर रहे हैं ऑफलाइन कर रहे हैं, तो मैं आपको बता दूं बुक्स का जो सहारा लेना है आपको सबसे ज्यादा और जो बिल्कुल बढ़िया आपके लिए रहेगी वो बुक्स है, उसमें आपका एनसीईआरटी, एनसीईआरटी है, उसका आप सार पढ़ सकते हो, वो चाहे राइटर कोई सा भी हो, कोई दिक्कत नहीं है। इसके अलावा एनसीईआरटी में छह से लेकर आप दस तक की, साथ में इलेवेंथ और ट्वेल्थ का भी कुछ मैटर ना, इसका ज्यादा नहीं, इसका बहुत हल्का मैटर है, आप बिल्कुल पढ़ सकते हो, लेकिन छह से दस तक का कंप्लीट आप फिजिक्स केमिस्ट्री और बायोलॉजी को अच्छे से पढ़ें।
इसके अलावा यदि आप लूसेंट बुक को लेते हो कोई दिक्कत नहीं, अच्छी बुक है, शानदार, उनको आराम से समझ के पढ़ना पड़ेगा। इसके अलावा यदि आपको अलग से कोई और बुक लेनी है तो आपको लक्ष्य है ना, लक्ष्य आर्मी बुक आपको ले लेनी है। लक्ष्य आर्मी की जो स्पेशली बुक है नर्सिंग की, स्पेशली वो एनए के लिए बनाई गई बुक है और वो बुक भी आप बिल्कुल परचेज कर सकते हैं। एक दो दिन पाँच दिन में आपके सामने बुक भी आ जाएगी, तो ये बुक भी आपके लिए बेहतरीन रहने वाली है, आप चिंता ना करें। और इसमें भी कंप्लीट आपने एनसीईआरटी सार डाला है और to the point chapter wise और साथ में उनके क्वेश्चंस है वो भी उनमें डाल रखे हैं अलग से, ठीक है। और जिन लाडले साथियों के लिए मैसेज है कि वो कहते हैं कि सर भर्ती नहीं जो कब आएगी, इस भर्ती को लेकर आप लोगों की चर्चा है तो जनवरी से लेकर आपकी फरवरी में आपकी वैकेंसी आ जाएगी और आपका जो एग्जाम है वो एग्जाम आपका अप्रैल में होने वाला है। कहाँ होने वाला है? अप्रैल। पिछली बार हुआ। कुछ लोग बोल रहे हैं कि सर अग्निवीर के साथ इस बार नर्सिंग की भर्ती नहीं आएगी। क्यों नहीं आएगी भाई? भर्ती सौ परसेंट आएगी, आप तैयारी करते रहें, ठीक है। डिमोटिवेट करने वाले कई लोग मिलेंगे। और यदि आप लोग हमारे साथ ऑफलाइन जुड़ना चाहते हैं तो बिल्कुल बेटा आप ऑफलाइन भी जुड़ सकते हैं, ऑफलाइन भी जुड़ सकते हैं। ऑफलाइन के लिए आप कॉल कर सकते हैं double eight double nine eight two one four two eight six one पे आप कॉल करके पता कर सकते हैं। जबकि आप ऑनलाइन यदि आप पढ़ना चाहते हैं तो आप बिल्कुल ऑनलाइन भी पढ़ सकते हैं। लाइव बैच है जिसमें आपको प्ले स्टोर से डाउनलोड करना पड़ेगा लक्ष्य आर्मी, है ना, ये हमारा एप्लीकेशन है, उस पर भी आप बिल्कुल लाइव बैच पढ़ सकते हो, ठीक है। तो आज का ये वीडियो है उन मेरे तमाम साथियों के लिए जो स्पेशली नर्सिंग की तैयारी कर रहे हैं। बेटा ध्यान रखना, nursing assistant का जो वर्क होता है आपको पता है, एज ए डॉक्टर के जस्ट निचली पोस्ट होती है और बढ़िया तरीके से यदि आप मेहनत करके जाते हो तो आगे आपको किसी प्रकार की समस्या नहीं आती है। आशा करता हूं मेरे द्वारा दी गई जानकारी बिल्कुल <clears throat> सत्य है और बाई चांस मान लो किसी भी प्रकार की कोई त्रुटि हुई तो उसके लिए क्षमा चाहता हूं। और भी कोई जानकारी रहेगी nursing assistant से लेकर तो बिल्कुल जरूर आप लोगों तक साझा करूंगा। Thank you, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत, राम राम साहब।